तो okay guys, welcome back to another vlog. और आज का जो व्लॉग है बहुत ही खास होने वाला है। आज हम आपको ट्रेन जर्नी दिखाने वाले हैं जोधपुर टू पाली तक की, और ये सफ़र होने वाला है हमारा 73 किलोमीटर्स का, और तकरीबन तकरीबन 1 घंटा 15 मिनट तक समय लगेगा हमें। हम जिस ट्रेन में जा रहे हैं वो जोधपुर टू बांद्रा टर्मिनल तक जाएगी, जिसे suriyaNagri express कहा जाता है। और तीसरा स्टेशन बीच में आएगा लोनी स्टेशन, तो तीसरा स्टेशन हमारा पाली स्टेशन रहेगा। तो ये सफ़रनामा कैसा रहता है वो सारी चीज़ें हम आपको बताते हैं, तो बने रहिए हमारे व्लॉग के साथ में। और चलिए शुरू करते हैं। और आज जो हम ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं उसका नाम है suriyaNagri express. और suriyaNagri express का मैं आपको बताऊं कि नाम कैसे पड़ा, तो जोधपुर को कहा जाता है सन सिटी, और उसके नाम पे इस ट्रेन का नाम रखा गया है। और अगर इस ट्रेन के बारे में मैं आप लोगों को और बताऊं तो ये ट्रेन चलती है जोधपुर टू बांद्रा टर्मिनल, जो कि है मुंबई का सेंट्रल स्टेशन। तो आगे की डिटेल्स और आगे चलते हुए और बातें करते हुए बताते हैं आपको। तो गाइज़ ये जो ट्रेन है ये चलती है जोधपुर टू बांद्रा टर्मिनल, और उसके बीच में टोटल जो ये स्टॉपेज लेती है वो है टोटल 17 स्टॉपेज, 17 स्टॉप लेती है। उसमें से जो मेन रेलवे स्टेशन है वो है सूरत, वडोदरा, अहमदाबाद, आबू रोड, सूरत और मुंबई सेंट्रल, जो कि है बांद्रा टर्मिनल के लिए। और ये जो मैंने आपको स्टॉपेज बताए हैं यहाँ पर ये 5 मिनट से ज़्यादा रुकती है, और अहमदाबाद में तकरीबन 20 मिनट से ज़्यादा रुकती है, क्योंकि वहाँ पर इसका जो इंजन है वो चेंज होता है। और अगर बात करूँ मैं यहाँ जोधपुर की, तो यहाँ से रोज़ाना लोग 1,76,000 से ज़्यादा लोग रोज़ बोर्ड करते हैं यहाँ से। तो ये अपने आप में एक बहुत ह्यूज नंबर है। और इसकी टॉप स्पीड है 110 किलोमीटर प्रति घंटा, और एवरेज स्पीड मेंटेन करती है ये 56 किलोमीटर प्रति घंटे की। सो ओके गाइस, अब मैं आप लोगों को ट्रेन के अंदर से दिखाता हूँ कि ट्रेन कैसी है। अंदर घुसते ही यहाँ पर मेरे लेफ्ट हैंड के अंदर वॉशरूम है। अब अंदर चलते हैं, वॉशरूम की बात बाद में करेंगे। ये कुछ सीट्स है, और मुझे जो सीट अलॉट हुई है अंदर घुसते ही 12 नंबर सीट, साइड अपर और साइड लोअर है यहाँ पर, और मेरे को सीट अलॉट हुई है साइड अपर। अब मैं फर्स्ट एसी और आपको इसके अंदर फ़र्क बताता हूँ। उसमें आपको यहाँ पे डोर्स मिलते हैं और इसमें आपको यहाँ पे कर्टन्स मिलते हैं, बस इतना ही फ़र्क है। कंफर्ट में आप देख रहे हो यहाँ पे, जहाँ पे थर्ड एसी के अंदर 3 सीट्स आती है, यहाँ पे 2 सीट्स आती है। फर्स्ट एसी में भी 2 सीट्स आती है, और बस यहाँ पर कर्टन्स मिलते हैं आपको। तो यहाँ पे ऐसा है कि इन 4 पर्सन के लिए एक कर्टन है, और साइड अपर होने का फ़ायदा ये है कि मुझे पर्सनली ऐसा कर्टन मिलेगा और मेरी यहाँ पर प्राइवेसी रहेगी। तो मैं मेजरली अपनी टिकट्स जो है साइड अपर या फिर साइड लोअर ही बुक करता हूँ। करता साइड लोअर हूँ, मिल साइड अपर जाती है, पर चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। सीट मैं आपको दिखाता हूँ, चलिए अपनी सीट दिखाता हूँ। तो ये कुछ इस तरीके से सीट है, और कंफर्ट की अगर मैं बात करूँ तो ठीक है, थर्ड एसी और इसमें ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है, बस कलर का फ़र्क है। इसमें ज़्यादातर सीट्स ब्लू कलर की है, इसमें ब्राउन ये सॉरी मैरून कलर की है। तो ये कुछ सीट के बारे के अंदर है, सेकंड एसी के अंदर, जो मैंने आप लोगों को बता दिया। अब हम बात करेंगे एसी की। तो एसी अभी जस्ट ट्रेन के सारे डोर्स ओपन हुए हैं, तो हाथों हाथ ही इन लोगों ने एसी ऑन कर दी है। तो जस्ट एसी ऑन हुई है, ऊपर फैन चल रहा है, तो आवाज़ मेरे को नहीं पता कि कितनी क्लियर आ रही होगी, पर I hope कि अच्छी आ रही हो। और आगे जर्नी को एंजॉय करते हैं। अभी जो टाइम हो रहा है वो है 6:47 और हमारी जो ट्रेन है वो निकलेगी यहाँ से 7:30 पर। So let's go and enjoy the ride. ठीक, दो बोतल ले ली हम। ठीक, रोटी पाली। ठीक, पाली आए 9 बजे, 9 बजे, 9 बजे। हाँ। तो गाइज़ यार रात का सफ़र है तो मैं नज़ारे आपको उतने नहीं दिखा पाऊँगा, पर स्टेशंस के बारे में मेन मेन और वहाँ का क्या फेमस है वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगा। तो अभी हमारा जो नेक्स्ट स्टॉप है वो है लूनी जंक्शन, जहाँ के रसगुल्ले बड़े फेमस हैं, तो वो दिखाते हैं आपको। तो बस अब वही स्टेशन है, गाड़ी धीरे हुई है उसके लिए। वो यहाँ से आप लोग देख पा रहे होंगे सामने तो ब्लैक ब्लैक है पूरा। तो लूनी जंक्शन दिखाते हैं। तो ओके गाइज़, ये पाली के लिए सेकंड स्टॉपेज है, मतलब जोधपुर से अब ये सेकंड स्टॉप है जहाँ पे ट्रेन होल्ड लेगी और यहाँ से अब ये सीधी पाली ही रुकेगी। तो सफ़र को एंजॉय करते हैं और आप लोग इससे काफ़ी रिलेट कर पा रहे होंगे कि भाई ये क्या है, कैसा है सब कुछ। अगर जर्नी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक और कमेंट कीजिए और एंजॉय कीजिए इस जर्नी को। सो ओके गाइस, फाइनली हम लोग पाली पहुंच चुके हैं और इस व्लॉग को करते हैं यहीं पर एंड। अगर आपको ये व्लॉग और ये ट्रेन जर्नी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए, फैला दीजिए अपने दोस्तों के साथ में जो भी पाली आ रहे हो और जिनको ये ट्रेन जर्नी देखनी हो और जो suriyaNagri से आ रहे हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye, take care, Vande Mataram guys.